हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल know your stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं तिलक वेंचर लिमिटेड के बारे में, क्योंकि फ्रेंड्स इस कंपनी के रिगार्डिंग दो न्यूज अभी प्रेजेंट किया गया है, जिसमें पहला न्यूज है फ्रेंड्स कि ये कंपनी जो Right issue लाई है वो कहां तक सही है और हम लोगों को इसमें क्या करना चाहिए, इसकी भी चर्चा हम इसमें डिटेल में करेंगे फ्रेंड्स। इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें हम ये भी बात करेंगे कि ये कंपनी जो अपना थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट प्रेजेंट किया है वो रिजल्ट कहाँ तक सही है और इनको जो इतना बड़ा loss हुआ है उसके क्या रीजन है, उसे भी हम फाइंड आउट करके आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। और इसे हम बहुत ही क्लियर वे में आपको बताएंगे कि इसमें आपको क्या करना चाहिए और इन फ्यूचर इस स्टॉक में क्या हो सकता है फ्रेंड्स। तो आप इस वीडियो के साथ बने रहें। लेकिन सबसे पहले हम फ्रेंड्स ब्रीफ कर लेते हैं जो ये कंपनी Right issue लाई है वो क्या है और इसमें आप लोगों को क्या करना चाहिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि ये कंपनी जो Right issue लाई है और उसका जो रिकॉर्ड डेट है वो 18 फरवरी का है। फ्रेंड्स Right issue कभी भी कोई भी कंपनी जब प्रेजेंट करती है और लाती है तो इसका सबसे बड़ा मोटो होता है कि कंपनी फंड को किसी भी स्टॉक में किसी भी कंपनी में रेज करना चाहती है फ्रेंड्स। और फंड रेज करने का ये भी एक बहुत ही आसान और सीधा सा रास्ता है। जब कंपनी को कुछ भी नहीं दिखता है तो वो अपना Right issue लाते हैं, जिसकी वजह से लोग इसमें अट्रैक्ट होते हैं और शेयर को परचेज करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये Right issue इस कंपनी के लिए कहां तक सही होगा इसकी चर्चा हम करेंगे। फ्रेंड्स अभी जो ये कंपनी Right issue लाई है उसकी वजह से इसके जो नंबर ऑफ शेयर्स हैं वो काफ़ी इंक्रीज कर जाएगा। नए शेयर्स जो इस स्टॉक में और ऐड कर दिए जाएंगे वो नौ करोड़ तिरसठ लाख साठ हज़ार शेयर हैं जो इस कंपनी में एक्स्ट्रा और शेयर ऐड हो जाएंगे फ्रेंड्स। और इस शेयर की जो प्राइस रखी गई है वो पाँच रुपया पर शेयर है। अगर फ्रेंड्स नौ करोड़ तिरसठ लाख साठ हज़ार में अगर मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से तो आपको इसमें निकल के आ जाएगा अड़तालीस करोड़ अट्ठारह लाख रुपए इसमें फंड रेज किया जाएगा, जो कि कंपनी के द्वारा न होकर के शेयर होल्डर के द्वारा इस फंड को रेज करने की तैयारी चल रही है, जो कि मुझे लगता है कि अभी इसका समय नहीं था। तो देखना है कि कितने लोग इसमें Right issue के लिए अप्लाई करते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रेंड्स ये कंपनी जो Right issue लाई है वो चार शेयर के बदले तीन शेयर आपको दिए जाएंगे। It means अगर आपके पास अगर चार हज़ार शेयर होगा तो आप तीन हज़ार शेयर के लिए Right issue अप्लाई कर सकते हैं। और उसका जो रिकॉर्ड डेट है वो हम ऑलरेडी बता चुके हैं कि अट्ठारह फरवरी का है। तो अब बात आती है इस Right issue का क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है इस शेयर पे। लेकिन फ्रेंड्स इसको डिस्कस करने से पहले आपको सबसे पहले समझना होगा कि ये कंपनी जो रिजल्ट प्रेजेंट की है थर्ड क्वार्टर का वो किस तरह का है। तो पहले आप उस थर्ड क्वार्टर के जो रिजल्ट हैं जो कंपनी द्वारा प्रेजेंट किया गया है उसे आप एक बार देखिए, ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि कंपनी का जो Right issue है उसमें आपको अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। बट फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि इस चैनल पे आपके द्वारा रिकमेंड किए गए स्टॉक को हम पिक करते हैं और उस पे अपना व्यू प्रेजेंट करते हैं। It means उसकी एनालिसिस करते हैं फ्रेंड्स, और उसमें जानते हैं कि आपका जो Investment है वो कहाँ तक सही है, सिक्योर है, इन फ्यूचर इस स्टॉक में आपको क्या loss हो सकती है और क्या आपको प्रॉफिट गेन हो सकता है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, इसी तरह की वैल्यूएबल अपडेट्स पाने के लिए
जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब करे और घंटी की बटन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे, ताकि इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले और आप फ्यूचर में होने वाले लॉस से बच जाएं। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात करते हैं क्वार्टरली रिजल्ट की। फ्रेंड्स इसमें हम तीन क्वार्टर को पिक किए हैं, पहला दिसंबर 2020, दूसरा सितंबर 2021 और तीसरा दिसंबर 2021। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम पिक कर लेते हैं सेल्स को। फ्रेंड्स तिलक वेंचर जो दिसंबर 2020 में अपना सेल पोस्ट करती है वो दो करोड़ तेईस लाख का। वहीं सितंबर 2021 में ये कंपनी अपना सेल पोस्ट करती है वो सिर्फ और सिर्फ 19 लाख का। वहीं दिसंबर 2021 में ये कंपनी अपना जो सेल पोस्ट करती है वो सिर्फ और सिर्फ 11 लाख का। फ्रेंड्स तो यहाँ देख सकते हैं कि अगर आप कंपैरिजन करेंगे क्वार्टरली वाइज और ईयरली वाइज भी, तो भी इस कंपनी में बहुत ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिल रहा है। चलिए फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं एक्सपेंसेस की। फ्रेंड्स ये कंपनी दिसंबर 2020 में अपना जो एक्सपेंस करती है वो एक करोड़ बहत्तर लाख। वहीं सितंबर 2021 में ये कंपनी अपना एक्सपेंस करती है वो सिर्फ और सिर्फ 5 लाख। वहीं फ्रेंड्स दिसंबर 2021 में इस कंपनी का जो एक्सपेंस है वो बहुत ही बढ़ जाता है और इसका जो एक्सपेंस बढ़ के हो जाता है वो 85 लाख का। फ्रेंड्स अगर फ्रेंड्स आप कंपैरिजन करेंगे कि ये कंपनी जितना एक्सपेंस करती है क्या ये कंपनी उसके हिसाब से सेल भी पोस्ट कर रही है या फिर नहीं कर रही है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ अगर देख सकते हैं तो ये कंपनी जितना एक्सपेंस की है उतना सेल इन्होंने पोस्ट नहीं किया है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम पिक कर लेते हैं इस कंपनी की सबसे मेजर पार्ट को, और वो सबसे मेजर पार्ट होता है फ्रेंड्स इस कंपनी की कोर बिजनेस। इट मीन्स जिस, जिस सेक्टर में कंपनी डील करती है क्या उस सेक्टर से इस कंपनी को कोई प्रॉफिट हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, उसे भी जानना बहुत ही आवश्यक हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये कंपनी अपने कोर बिजनेस से होने वाले प्रॉफिट को जो पोस्ट किया था दिसंबर 2020 में वो इक्यावन लाख का किया था। वहीं सितंबर 2021 में ये कंपनी अपने कोर बिजनेस से होने वाले प्रॉफिट को जो पोस्ट किया था वो सिर्फ और सिर्फ 14 लाख का। वहीं अगर दिसंबर 2021 की बात करेंगे तो फ्रेंड्स ये कंपनी का जो कोर बिजनेस है वो पूरी तरह से ध्वस्त हो गया है और इनका जो प्रॉफिट है वो माइनस में चला गया है और इन्होंने जो कोर बिजनेस से होने वाले प्रॉफिट को पोस्ट किया है वो माइनस चौहत्तर लाख का। तो फ्रेंड्स यहाँ अगर कंपैरिजन करेंगे ईयरली वाइज या फिर क्वार्टरली वाइज तो भी आपको ऐसा लगेगा कि इस कंपनी का जो बिजनेस है वो पूरी तरह से ध्वस्त होते जा रहा है।
तो फ्रेंड्स आप अवश्य ही गेस कर सकते हैं कि।
कि फ्रेंड्स ये कंपनी जो Right issue लाई है वो कहाँ तक सही है। तो फ्रेंड्स चलिए हम बात करते हैं इस कंपनी की एक और मेजर पॉइंट्स की, और वो पॉइंट्स है फ्रेंड्स नेट प्रॉफिट। ये कंपनी दिसंबर 2020 में अपना जो नेट प्रॉफिट पोस्ट किया था वो 45 लाख का। वहीं ये कंपनी सितंबर 2021 में अपना जो नेट प्रॉफिट पोस्ट किया था वो 22 लाख का। वहीं फ्रेंड्स दिसंबर 2021 में ये कंपनी अपना नेट प्रॉफिट जो पोस्ट करता है वो माइनस सड़सठ लाख का। तो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हैं कि इस कंपनी पे इस कोविड का कितना प्रभाव पड़ा है। अगर फ्रेंड्स नेट प्रॉफिट को कंपैरिजन कर लीजिएगा आप क्वार्टरली वाइज भी और ईयरली वाइज भी, तो भी आपको काफ़ी गिरावट देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। अगर ये कंपनी ब्रेक इवन पॉइंट पे भी बिजनेस करती तो भी समझ में आता कि ये कंपनी अभी भी आगे कुछ कर सकती है, लेकिन फ्रेंड्स ये कंपनी तो लॉस में ही जा रही है।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं अगली पॉइंट की और पिक कर लेते हैं इस कंपनी के पास कितने रिजर्व हैं। तो फ्रेंड्स, अगर रिजर्व की बात करेंगे तो इस कंपनी के पास अभी भी तेरह करोड़ छत्तीस लाख का शानदार रिजर्व है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर इनके पास डेप्ट की बात करेंगे तो ये कंपनी अभी वर्चुअली डेप्ट फ्री है, क्योंकि इस कंपनी के ऊपर जो अभी कर्ज है वो सिर्फ और सिर्फ चार लाख का है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि इस कंपनी में प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो कितनी है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, दिसंबर 2020 में ये कंपनी अपना प्रमोटर होल्डिंग जो पोस्ट किया है वो अंठावन दशमलव पच्चीस परसेंट, वहीं सितंबर 2021 में इनका जो होल्डिंग है वो डिक्रीज करता है और संतावन दशमलव अठारह परसेंट हो जाता है। वहीं दिसंबर 2021 में ये कंपनी जो अपना प्रमोटर होल्डिंग पोस्ट करता है वो संतावन दशमलव अठारह परसेंट का। तो फ्रेंड्स, अगर ईयरली वाइज देखेंगे तो इनका जो प्रमोटर होल्डिंग है वो थोड़ा सा डिक्रीज अवश्य किया है। तो फ्रेंड्स, अब हम चलिए बात करते हैं कंक्लूजन की, इस कंपनी ने जो Right issue लाई है उसका क्या इंपैक्ट पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स, हम आपको क्लियर बता दें कि इस स्टॉक की प्राइस अभी आपको नीचे देखने को मिलेगा और इस स्टॉक की प्राइस आपको पाँच रुपये से लेकर के सात रुपये के बीच तक आने की संभावना हंड्रेड परसेंट है फ्रेंड्स। तो हम यही कहेंगे कि जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड हैं वो अवश्य ही Right issue के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो शॉर्ट टर्म के लिए व्यू इसमें लेके चले हैं उन्हें तो Right issue से बचना चाहिए और उन्हें अपने शेयर को सेल करके निकल जाना चाहिए।
इसका सबसे बड़ा रीजन है फ्रेंड्स, ये कंपनी जो अपना क्वार्टरली रिजल्ट प्रेजेंट किया है वो पूरी तरह से ध्वस्त है और इस बेसिस पे लोग इसमें अपने Right issue को नहीं अप्लाई करेंगे। इसकी पूरी संभावना है फ्रेंड्स कि इसका जो प्राइस है वो नीचे की तरफ अवश्य ही मूव करेगी फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, अभी तक जो मैंने डिस्कशन किया ये मेरा पर्सनल ओपिनियन था। आप लोग इसके बारे में क्या राय रखते हैं आप मुझे कमेंट करके अवश्य बताएं कि Right issue अप्लाई करने चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, और उस रीजन को भी आप अवश्य ही प्रेजेंट करें। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को सिर्फ और सिर्फ अपने नॉलेज को गेन करने के लिए ही यूज करें फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।